नमस्कार दोस्तों, मैं Dr.pushpendra kumar स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज बात करेंगे हम बच्चों में, बच्चों के दिल में छेद है और बच्चा जैसे ही चीखता चिल्लाता है या किसी तरीके का तेज़ मूवमेंट करता है तो वो बेहोश हो जाता है, ब्लू ब्लू कलर की उसकी बॉडी पड़ जाती है। 10-15 सेकंड बाद वो फिर से नॉर्मल हो जाता है। ये एक्टिविटीज़ जब जब वो चीखेगा चिल्लाएगा आपको देखने को मिल जाती है। बच्चा कमज़ोर होता है और बच्चों से वीक होता है हर तरीके से, खाने पीने में इस तरह की समस्याएं, थोड़ा सा वो यदि बड़ा भी हो गया जैसे तैसे आपको पता नहीं चला है पहले और वो बड़ा हो गया तो वो थोड़ी देर खेलेगा कूदेगा और वापस से उसको ये समस्या आ जाती है। वो ज़रा और बच्चों से ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी नहीं कर पाता। आप भी सोच के हैरान होते होंगे कि ये क्या हो रहा है। दोस्तों ऐसे बच्चे जिनके दिल में छेद होता हो या ऐसी कंडीशन आपने देखी हो कि बच्चा जैसे ही रोया बेहोश हो गया और ब्लू ब्लू कलर का उसकी बॉडी पड़ गई कुछ सेकंड के लिए और फिर वो सही हो जाता है। चांसेस बनते हैं कि बच्चे के दिल में शायद छेद है। और ये आपने सुना भी होगा कि उस फलाने बच्चे के या उन हमारे रिलेटिव्स के या परिचित के बच्चा है, उनके बच्चा इस तरीके की वो आते हैं, उन्होंने टेस्ट कराया तो उसके दिल में छेद बताया है डॉक्टर ने और कहा है कि ऑपरेशन से ये सही हो जाता है। दोस्तों ऑपरेशन सबसे पहले ये चीज़ या यही ट्रीटमेंट रख लेना मेरे हिसाब से थोड़ा गलत होगा, क्योंकि हर पैथी में एक अलग-अलग अपनी अपनी क्राइटेरिया है। एलोपैथी में ऑपरेशन द बेस्ट है, लेकिन होम्योपैथी में जो आज हम बात कर रहे हैं कि कौन सी मेडिसिन है जो इस परेशानी को दूर कर सकती है बगैर किसी ऑपरेशन के। ये समस्या जो आपका बच्चा बार-बार बेहोश हो रहा है, ब्लू पड़ रहा है और बहुत कमज़ोर है, ये चीज़ आप जनरली मेडिसिन से सही कर सकते हैं। आज उन्हीं के बारे में डिस्कस करना चाह रहे हैं और आपसे डिस्कस कर रहा हूँ मैं। होता क्या है पहले थोड़ा सा ये बता देता हूँ। बच्चा जब माँ के घर में होता है, पेट में पल रहा होता है, तो सारा ब्लड सर्कुलेशन है वो माँ के थ्रू, नाल के थ्रू रहता है। बच्चा पेट में होता है तो ब्रीथिंग नहीं करता है, तो लंग्स भी काम नहीं करते हैं, सिर्फ सर्कुलेट होता है ब्लड। तो जब बच्चा ब्रीथ नहीं कर रहा तो ऑक्सीजन भी नहीं है वहाँ पे, तो एक छोटा सा दिल में छेद होता है, वो सभी बच्चों को होता है माँ के गर्भ में। हार्ट के ऊपर के चैम्बर यानी कि एट्रियम, जिनको आलिंद बोलते हैं, एट्रियम टू एट्रियम ट्रांसफर हो जाता है ब्लड और वापस से बॉडी में घूम के आपकी माँ के थ्रू वापस से फिर बच्चे में इस तरीके से चलता रहता है। यानी कि माँ बेटे नाल के द्वारा जुड़े रहते हैं और ब्लड सर्कुलेट होता रहता है, माँ का ही ब्लड ही चलता है। लेकिन आफ्टर बर्थ जो छेद है दिल में वो क्लोज होने लग जाता है और वो जनरली क्लोज हो जाता है जिन बच्चों में नहीं हो पाता।
उन बच्चों में देखने को ये समस्याएँ मिलती हैं। उस छेद को जो होता है उसको बोलते हैं अपन foramen ovale और उस जगह को बोलते हैं फोसा ओवेलिस, जिसकी वजह से ये सारी समस्याएँ आ जाती है क्योंकि वो टाइम पे क्लोज नहीं हो पाता या किसी किसी का किसी भी कारण से, या बच्चा कमज़ोर है या किसी भी एक्टिविटी या किसी भी कारण से वो बच्चा जो छेद है दिल का बच्चे का वो ओपन रह जाता है, तो उसके बाद में समस्याएँ बन जाती है। जनरली ऑपरेट करके इसको क्लोज कर दिया जाता है, लेकिन ऑपरेशन रिस्की भी है, महँगा भी है और जान को भी खतरा बना रहता है। तो उसके पहले अपन ये मेडिसिन यदि यूज़ करें उनसे बेटर रिजल्ट्स मिल जाते हैं, इससे बेटर और क्या होगा। दोस्तों कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन ज़्यादा नहीं है, सिर्फ दो मेडिसिन है। पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है Baryta carb थर्टी। सुबह शाम सुबह शाम दो दो बूंदें माँ के दूध को चम्मच में लेकर उसमें मिक्स करके बच्चे को पिला दें, सुबह शाम सुबह शाम ये चलने दें। दूसरी मेडिसिन है माँ के दूध में ही आप थोड़ा सा चम्मच में निकाल लें, दो गोली Calcarea phos six X six X, Calcarea phos six X, C P six X, दो गोली उसमें डालें, वो डिजोल्व हो जाती है और बच्चे को पिला दें। तो कलकेरिया फोस सिक्स एक्स दो दो गोली तीन बार देनी है दिन में, और Baryta carb थर्टी दो दो बूंदें सुबह शाम आप लगातार रखिए। जो ये दिक्कतें आ रही थी कि बच्चा एकदम से बेहोश होगा, ब्लू पड़ जाएगा, उसमें आपको इम्प्रूवमेंट देखने लग जाएगा। ट्रीटमेंट बेशक लंबा जा सकता है, छः महीने जा सकता है, एक साल जा सकता है, लेकिन इम्प्रूवमेंट आपको पहले महीने से दिखने लग जाएंगे। तो ये वो मेडिसिन है जो शायद आपके बच्चे को ऑपरेशन से बचा सकती हैं और ये मेडिसिन हमने यूज़ की है, बच्चों में रिजल्ट्स देखे हैं, उसी को आपके साथ में आज शेयर कर रहा हूँ। आप अपने बच्चे को दीजिए यदि इस तरीके की उसमें समस्या आती है तो। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।